गुब्बारे जैसी एकदम फूली फूली खस्ता करारी कचौरियाँ, जिसे आप महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं। आवाज़ से आपको लग रहा होगा ना खस्ता करारी है, सच में ऐसे ही बनेगी। सारे टिप्स एंड ट्रिक के थ्रू अगर आप बनाते हैं तो।
Hello friends, welcome back my channel. मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
तो इसे हम बनाएंगे बेसन से। तो सबसे पहले हमें बेसन को भून लेना है। तो मैंने यहाँ पे एक कप बेसन ले लिया है और इसे हमें हल्का रोस्ट कर लेना है। और इसे हमें कम आंच पे ही भूनना है, तेज़ आंच पे बिल्कुल भी मत सेकिएगा बेसन को, नहीं तो जल जाएगा। और यहाँ पर घी या तेल कुछ भी नहीं ऐड करना है, आपको बेसन को सूखा ही रोस्ट कर लेना है। जब तक इसमें से अच्छी खुशबू ना आने लगे आपको तब तक इसे भून लीजिएगा। और देखिए कलर भी बिल्कुल भी चेंज ना हो, इस बात का ध्यान रखिएगा। और आँच एकदम लो रखना है। इस तरीके से हमें जो बेसन को सेक लेना है। सेकने के बाद इस गैस बंद कर देंगे और इसे हम साइड में रख देंगे ताकि थोड़ा सा ठंडा हो जाए। अब यहाँ पर हम जो कचौरी का डो लगा के तैयार करेंगे तो मैंने हाफ़ के जी मैदा ले लिया है। आप आटा से भी बना सकते हैं, लेकिन आज हम इसे मैदे से बनाएंगे। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे, नमक अपने स्वाद अनुसार भी ऐड कर सकते हैं। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे मोयन। तो मोयन के लिए सबसे पहले हमें एक बीच में इस तरीके से गड्ढा बना लेंगे। और मोयन के लिए मैं यहाँ पे तेल यूज़ कर रही हूँ, आप घी भी ले सकते हैं और जो वनस्पति घी होता है वो भी ले सकते हैं, डालडा भी ले सकते हो। और इस डो को हम लगाएंगे पानी से। तो ठंडा पानी लिया मैंने, पानी में बर्फ़ डाल लिया है, ठंडा पानी नहीं था मेरे पास तो मैंने बर्फ़ ऐड कर लिया है, क्योंकि ये कचौरी को हम लंबे टाइम तक स्टोर करके रखेंगे तो यहाँ पर ठंडा पानी यूज़ कीजिएगा। और यहाँ पर मोयन के लिए तेल लेना है तो एक छोटी कटोरी भर के तेल लीजिएगा और आधी कटोरी लीजिएगा। मैंने यहाँ पर एक जो खाना सर्व करने वाला कड़छी होता है ना, उस कड़छी से डेढ़ कड़छी तेल ले लिया है। और ये नॉर्मल रिफाइंड तेल है, सरसों तेल नहीं है। अब यहाँ पर जो पानी मैंने एक कप लिया था और उसमें चार से पाँच बर्फ़ के टुकड़े डाल दिए थे। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डालना है और आपको अच्छे से मसल मसल के एकदम टाइट आटा लगा के तैयार करना है। एकदम सॉफ्ट नहीं, जैसे हम रोटी पराठा के लिए आटा लगाते हैं ना, उतना सॉफ्ट आटा मत लगाइएगा, नहीं तो कचौरियाँ एकदम ऑयली बनेंगी। क्योंकि इसे हम लंबे टाइम तक स्टोर करके रखने वाले हैं तो यहाँ पर आपको कचौरियों का आटा थोड़ा सा टाइट लगाना होगा। तो इस तरीके से आटा तैयार हो गया है। अब इसे हम ढक के रख देंगे और एक कप पानी में से लगभग पाँच या छः चम्मच पानी बच गया है। अब स्टफिंग की तैयारी करेंगे। स्टफिंग के लिए मैंने यहाँ पे ग्राइंडर जार ले लिया है और उसमें डाल दिया दो चम्मच साबुत धनिया। इसी के साथ इसमें हम डाल देंगे सौंफ। तो मैंने यहाँ पे एक चम्मच भर के सौंफ ले लिया है। एक छोटी चम्मच हम इसमें जीरा डाल देंगे। साथ में हम इसमें डालेंगे हल्दी एक छोटी चम्मच, और साथ में हम डालेंगे इसमें लाल मिर्ची पाउडर। तो मैं लाल मिर्ची दो छोटी चम्मच ले रही हूँ, तीखा नहीं है, थोड़ा सा कलर के लिए, आप चाहें तो ज़्यादा भी ले सकते हैं।
और उसके बाद इसमें हम नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। नमक यहाँ पे थोड़ा सा आप कम ही रखिएगा और जितना आपको पसंद हो। साथ में हम चीनी भी डालेंगे। तो चीनी यहाँ पे मैं तीन छोटी चम्मच ले रही हूँ, क्योंकि जो कचौरी होती है dry kachori तो वो थोड़ा सा खट्टा मीठा लगता है, तो यहाँ पर चीनी ज़रूर डालिएगा। अब इसमें हम ले लेंगे पंद्रह से बीस काजू और साथ में हम डालेंगे आलमंड्स। मैंने आठ से दस आलमंड्स ले लिए हैं और इसमें डालेंगे किशमिश। किशमिश टोटली ऑप्शनल है, आपको पसंद हो तो ज़रूर डालिएगा। साथ में हम डाल देंगे आलू भुजिया। मैंने आधे कप के करीब आधी कटोरी आलू भुजिया ले ली है। इन सारी चीज़ों को हम पहले ग्राइंड कर लेंगे और देखिए सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, पूरा पाउडर नहीं किया है, दरदरा है, आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमने बेसन भून के रखा था ना वो हम ऐड कर देंगे। एक कप बेसन लिया था, इसे हल्का भून लिया है ताकि बेसन जो है कच्चा ना लगे। अब इन सारी चीज़ों को एक बार अच्छे से हम ग्राइंड कर लेंगे ताकि सारे चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पर जैसे भुजिया में भी नमक होता है तो नमक आप अपने स्वाद अनुसार थोड़ा सा कम ही ऐड कीजिएगा, इसलिए मैंने पहले बोला था कि थोड़ा सा कम ऐड कीजिएगा। तो सारी चीज़ें अच्छे से पीस ली है। अब देखिए ये ना जो पाउडर है एकदम दरदरा है, ड्राई है, तो इसमें हमें दो चीज़ ऐड करना है। या तो आप इसमें जो इमली की चटनी होती है खट्टी मीठी, आप वो ऐड कर सकते हैं, या फिर इसमें सॉस ऐड कर सकते हैं, टमाटो सॉस। तो यहाँ पर मेरे पास जो है खट्टी मीठी चटनी नहीं है तो मैं यहाँ पे डाल रही हूँ टमाटो सॉस चार से पाँच चम्मच, और इसे डाल के अच्छी तरीके से मिक्स कर देना है। यहाँ पे पानी या तेल यूज़ नहीं करना है, आपको टमाटो सॉस यूज़ करना है, नहीं तो इमली की खट्टी मीठी चटनी। और आपको इतना डालना है कि इसमें अच्छी सी बाइंडिंग आ जाए। तो मैंने जितना डाला है परफेक्ट है। अगर आपका मिश्रण थोड़ा सा ड्राई लगता है तो आप इसमें पानी मत ऐड कीजिएगा, आप इसमें केचप या चटनी ही ऐड कीजिएगा। तो देखिए इस तरीके से हमारा जो है स्टफिंग बन के तैयार हो गया है। अब इसके हम छोटे-छोटे बॉल्स बना के तैयार कर लेंगे ताकि जब हम कचौरी को स्टफ़ करें तो हमारा जो है काम आसान हो जाए। तो छोटे-छोटे बॉल्स बनाएंगे, कचौरी जितनी बड़ी बनानी है उसके उससे छोटा ही हम ये जो स्टफिंग है रखेंगे, बड़ा नहीं रखेंगे। तो इस तरीके से सारे सारे तो नहीं, मैंने थोड़े से बॉल्स बना के तैयार कर लिया है। अब जो मैदा हमने गूंद के रखा था इसे हम मसल लेंगे एक बार और इसकी पेड़ियाँ बना लेंगे। एक बार हम इसके पेड़ियाँ बना लेंगे और कचौरी जैसी आपको बनानी है बड़ी छोटी उस हिसाब से पेड़ियाँ बना के तैयार करेंगे। और पेड़ी को एक ही साइज़ रखने के लिए आपको थोड़ा सा जो है लोई ले लेना है, इस तरीके से सिलेंडर शेप दे देना है और उसके बाद हम इसे कट कर लेंगे इस तरीके से चाकू से, ताकि एक ही साइज़ की कचौरियाँ बने। टोटली ऑप्शनल है, आप हाथ से भी कर सकते हैं। तो एक बार में पाँच से छः हम लोइयाँ बना लेंगे और फिर इस तरीके से हम इसे चिकना कर लेना है हथेली के ऊपर रख के। और सबसे ज़रूरी बात यहाँ पे है कि हमें जो कचौरी है कैसे स्टफ़ करना है ताकि तेल में जाने के बाद खुले नहीं।
तो सबसे पहले आपको मैदा को अच्छे से स्मूथ कर लेना है और उसके बाद इस तरीके से पतली कटोरी बनानी है। आपको हाथ से ही बनाना है, बेल के मत बनाइएगा, हाथ से ही बनाइएगा, क्योंकि इसे हमें थोड़ा सा मोटा बनाना है। और इस तरीके से जो स्टफिंग बनाई थी बीच में रखेंगे और इस तरीके से सील कर देंगे। सील करने के बाद आपको हथेली के ऊपर रख के साइड साइड से इसे पतला कर लेना है। बीच में दबा के एक बार में पतला मत कीजिएगा, साइड साइड से प्रेस करते रहिएगा और इस तरीके से हमें हल्के हाथों से दबाते हुए इसे पतला कर लेना है। वैसे ये कचौरी तैयार हो गई स्टफ़ करके। आप चाहें तो इसे हाथों से भी बेल के तैयार कर सकते हैं, बट मैं हल्का हल्का एकदम बेलन चला के इसे पतला कर लूँगी। यहाँ पे बिल्कुल भी ताकत नहीं लगाना है, आपको हाथों से ही आ, हो सके तो बेल लीजिए। अगर बेलन लगा रहे हैं तो आपको एकदम हल्के हाथों से ही बेलना है। तो कचौरियाँ इस तरीके से तैयार कर ली है। अब आती है फ्राई करने की बात। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ पे एक पैन ले लिया है ताकि कचौरी अच्छे से फ्राई हो और इसमें तेल डाल दिया है। तेल हल्का गर्म करना है इस तरीके से, ताकि इसमें देखिए जैसे हम इसमें मैदा डालेंगे तो इसमें छोटे छोटे बबल्स आने चाहिए। इस तरीके से बड़े वाले बबल्स नहीं आने चाहिए, एकदम छोटे छोटे। और जैसे हम कचौरियाँ डालें तो तेल में नीचे बैठे ही रहे, जाते ही तेल में ऊपर ना आए, इस बात का ध्यान रखिएगा। आँच एकदम हल्का रखिएगा, तेल भी हमें हल्का ही गर्म करना है। इन सब छोटी छोटी बातों का ध्यान रखिएगा, आप कचौरी बहुत ही अच्छी बनेगी और बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहेगी, एकदम फूली फूली सारी कचौरियाँ बनेंगी अगर इन सारे टिप्स को फॉलो करते हैं। तो देखिए तेल में जब हम डालेंगे तो ये नीचे तले में बैठा रहता है। कुछ देर फ्राई होने के बाद जब ये ऊपर आ जाएगा उसके बाद हम इसे पलट लेंगे ताकि दोनों तरफ से अच्छा फ्राई हो जाए। जब ये अच्छी तरीके से कुक हो जाएगा कम आंच पे, फिर हम आंच को थोड़ा सा लो टू मीडियम कर देंगे और अच्छा कलर आने तक इसे फ्राई कर लेंगे। और एक बार कचौरियों को तलने में आपको 10 से 12 मिनट लग जाएंगे। तो परफेक्ट इसी तरीके से बनाइएगा, कचौरियाँ बहुत ही अच्छी बनेंगी। और आपको थोड़ा सा डार्क कलर पसंद है तो आप थोड़ा सा और इसे फ्राई कर सकते हैं। तो परफेक्ट कचौरियाँ बन के तैयार हो गई है। और जब तक कचौरियाँ फ्राई हो रही है तब तक आप इस वीडियो को कर दीजिए लाइक और अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर ज़रूर करें। और देखिए अगला बैच डालने से पहले आंच एकदम बंद कर दीजिएगा, फिर उसके बाद कचौरियाँ डालिएगा ताकि जो है टेम्परेचर थोड़ा सा डाउन हो जाए और कचौरियाँ अच्छे से फ्राई हो। तो जब भी आप इस तरीके से कचौरी बनाते हैं तो एक एक बात का ध्यान रखिएगा, कचौरियाँ हर बार आपकी फूली फूली और एकदम अच्छी अच्छी बनेंगी। तो चलिए कचौरी तो हमारी बनके तैयार हो गई है। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को दुनिया के कौन से कोने से देख रहे हैं, अपने गांव, अपने शहर और अपने जगह का नाम कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा ताकि मुझे पता तो चले कि मेरी वीडियो आपको अच्छी लग भी रही है नहीं। तो प्लीज़ आप लोग से रिक्वेस्ट है, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा अपने शहर और सिटी का नाम। और देखिए कचौरियाँ हर बार एकदम कर, खस्ता करारी बनेगी सारे टिप्स के थ्रू अगर बनाते हैं तो। आप आवाज़ सुन सकते हैं कितनी अच्छी बन के तैयार हो गई है। और, और एक और बात कि आप इस कचौरियों को ना आप लंबे टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं, ऐसी कोई भी चीज़ हमने नहीं डाली है जिससे ये ख़राब हो जाए। लगभग आप इसे एक महीने तक आराम से रख के खा सकते हैं। देखिए अंदर से भी अच्छी तरीके से फूली हुई है, कहीं भी मोटा नहीं है, मसाले चारों तरफ से गए हुए हैं। तो आप इस तरीके से इसे चटनी के साथ, चाय के साथ खा सकते हैं, फिर या फिर चाट बना के भी खा सकते हैं।
तो आज की वीडियो कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो ज़रूर करिएगा। Bye bye, thank you for watching.